Hello guys, बहुत सारे डीएम्स आ रहे हैं, बहुत अच्छे मुझे रिव्यूज़ मिल रहे हैं मेरी चैनल के, बहुत अच्छे व्यूज़ जा रहे हैं and I am really happy for that. मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है कि लोग मुझे मेरी जर्नी को पसंद कर रहे हैं, लोग मोटिवेट हो रहे हैं मेरी जर्नी से। Thanks a lot to all of you. जिसने भी मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो पहले सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करे और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो ये वीडियो लाइक ज़रूर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं कि आज का वीडियो कौन से टॉपिक के ऊपर है, जो कि सब अब ये देख रहे हैं कि हेल्थ मैनेज करना कितना इम्पोर्टेंट है। ये जो पैंडेमिक चल रहा है उसकी वजह से लोग ज़्यादा से ज़्यादा हेल्थ को लेके कॉन्शियस हो रहे हैं, ठीक है। जिनका वेट ज़्यादा है वो लोग वेट कम करने की कोशिश कर रहे हैं, जो अंडर वेट है वो लोग वेट बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, इम्यूनिटी बढ़ा रहे हैं सब लोग, इम्यूनिटी बूस्टर्स मिल रहे हैं, सप्लीमेंट्स मिल रहे हैं। बहुत सारे लोग अपने बीपी को कंट्रोल कर रहे हैं, डायबिटीज़ कंट्रोल कर रहे हैं, क्योंकि सबको पता है कि अगर ये इन्फेक्शन लग गया, अगर कोविड हो गया तो ऐसे इन्फेक्शन बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो सकते हैं जिनको ऑलरेडी कोई बड़ी बीमारी हो। तो हम उस टॉपिक के अंदर अभी हम नहीं जाएंगे। मैंने ऑलरेडी इसके पहले जो वीडियो बनाया उसके अंदर मैंने कोरोना डाइट पूरा दिया हुआ है, कोविड में कौन सा डाइट आपको लेना चाहिए वो पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने दी है, जिससे कि आपकी इम्यूनिटी बढ़ सकती है और आप इसको अच्छे से फाइट कर सकते हो, इससे बच सकते हो। या तो अगर आपको इन्फेक्शन लगा है तो आप कैसे डाइट ले सकते हो, वो सारी इन्फॉर्मेशन मैंने उसके अंदर मेंशन कर दी है। आप वो ज़रूर विज़िट कीजिए because अभी वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और अभी बहुत ज़्यादा प्रिकॉशियस रहिए सब लोग। तो ये टॉपिक था कोरोना डाइट के रिलेटेड। अब मैं आती हूँ अपने मेन टॉपिक के ऊपर। तो मेन टॉपिक ये है कि हमको कैसे हेल्दी रहना है। हेल्दी रहने के लिए weight manage करना बहुत ज़रूरी है। वेट को मैनेज करने के लिए अच्छे से आपका डाइट क्लीन रखिए, हेल्दी रखिए, सारी चीज़ें हम लोगों को पता है। लेकिन कुछ ऐसी टिप्स आपको बताऊंगी जिससे आप अपना weight manage कर सकते हो, Weight Loss कर सकते हो और साथ-साथ आप हेल्दी रह सकते हो। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। ये वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ शेयर भी कीजिए। तो फर्स्ट टिप है, अगर आपको weight manage रखना है, ठीक है, वेट बढ़ने नहीं देना है, या तो आपको हेल्दी और एक्टिव रहना है, इम्यूनिटी बढ़ानी है, सब चीज़ों के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टिप है, जो कि स्टे Hydrated. आपको Hydrated रखना है अपने बॉडी को। इवन ड्यू टू कोविड बहुत ज़्यादा लोगों को डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम हो जाती है। इन समर्स में हमें देखने को मिलता है कि हमारे बॉडी के अंदर से पानी चला जाता है। हमारे टोटल बॉडी वेट का 60 टू 80% वेट जो होता है वो पानी का ही होता है, वाटर वेट, जो कि हमारे मसल्स के अंदर होता है, हमारे लिगामेंट्स के अंदर होता है, हमारे टिश्यूज़ के अंदर होता है, हमारे सारे ऑर्गन्स के अंदर होता है। तो ये जो पानी को है वो बैलेंस्ड रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। हमारे डाइट के अंदर या तो हमारे फूड इनटेक के अंदर ऐसी चीज़ें होनी चाहिए जिससे कि आपके बॉडी के अंदर का वाटर फ्लूइड बैलेंस बना रहे, आपका बॉडी डिहाइड्रेट ना हो और ज़्यादा से ज़्यादा उससे आपको क्या होगा कि आपको मिनरल्स मिलेंगे जो कि हमारा बॉडी प्रोड्यूस नहीं कर पाता, जो कि हमें वाटर से ही मिलता है। या तो आप कोई ऐसी चीज़ खाओ जिससे कि आपके बॉडी के अंदर वाटर जाए, जैसे कि क्यूकुम्बर है, उसके अंदर वाटर इंटेक ज़्यादा होता है, वाटरमेलन है, ये सारी चीज़ें ऐसी खानी चाहिए जिससे कि आपका बॉडी हाइड्रेटेड रहे। तो ये फर्स्ट टिप है, स्टे हाइड्रेटेड। लेकिन पानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, सिर्फ आप जूस पिएंगे उससे काम नहीं चलेगा, पानी उतना ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, आपको मिनरल वाटर पीना ही चाहिए। सुबह उठ के हो सके तो थोड़ा वार्म वाटर लीजिए आप, और पूरे दिन के दौरान आपको थोड़ा-थोड़ा करके अपने बॉडी को पानी देते रहना है। तो जिससे कि क्या होगा, आपका वेट मैनेज होगा। डिहाइड्रेशन की वजह से कभी-कभी भूख लगती है, वो भूख नहीं लगेगी और आपका Weight Loss भी साथ में होगा। तो ये थी फर्स्ट टिप। मैंने इसके ऊपर पूरा वीडियो बनाया हुआ है ऑलरेडी कि आपको पानी कैसे पीना चाहिए, कब पीना चाहिए अगर आपको Weight Loss करना है। मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप ज़रूर वो वीडियो चेक कीजिए। सो, अब आते हैं हमारी सेकंड टिप के ऊपर। तो सेकंड टिप है, आप अपना फूड ज़्यादा से ज़्यादा क्लीन रखिए, हेल्दी रखिए, प्लांट बेस्ड रखिए। ब्रेकफास्ट सबसे हैवी कीजिए। ब्रेकफास्ट में ये नहीं कि उठ के ही आप सीधा ज़्यादा से ज़्यादा हैवी खाना खा लो, नहीं, आपको जब भी भूख लगती है, आप उठे फॉर एग्ज़ाम्पल आठ बजे, लेकिन आपने पानी पिया है, आपको भूख नहीं लगी, ठीक है, तो अभी ब्रेकफास्ट करने की ज़रूरत नहीं है। आपके बॉडी को भूख लगे, आपका बॉडी मांगे, तभी आप इसको ब्रेकफास्ट देंगे, ठीक है। जैसे कि ग्यारह बजे या तो बारह बजे, तो ये आप ब्रंच भी कर सकते हो, लंच के साथ में आप ब्रेकफास्ट को इंक्लूड करके इसको ब्रंच भी बना सकते हो। लेकिन जो first meal of the day है आपका, ठीक है, आप दस बारह घंटे की नींद या तो सात आठ घंटे की नींद करके आप जब उठते हो, पानी पीते हो, आपके बॉडी को हाइड्रेटेड करते हो, उसके बाद जब आपको ज़्यादा भूख लगती है तो वो हुआ आपका first meal of the day. उसको हम चाहे ब्रेकफास्ट गिन सकते हैं या तो ब्रंच गिन सकते हैं, जो भी आप गिनो, वो सबसे ज़्यादा हैवी होना चाहिए, क्योंकि तब आपके बॉडी को सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है फूड न्यूट्रिएंट्स की। तो वो आप हेल्दी रखिए, क्लीन रखिए, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा वेजिटेबल्स, फ्रूट्स और लेग्यूम्स इंक्लूड कीजिए, जिससे कि आपको प्रोटीन भी बहुत अच्छे अमाउंट में मिलेगा, आपके बॉडी को फाइबर अच्छे अमाउंट में मिलेगा। तो ये थी सेकंड टिप कि ईट हेल्दी ब्रेकफास्ट या तो ब्रंच या तो first meal of the day. Third tip है plan your meals ahead of time. मतलब कि आपको कल क्या खाना है वो आप आज से ही डिसाइड कर लीजिए। जो खाना है वो सारी चीज़ें आप बाहर से लेकर आइए, ठीक है। पहले से डिसाइड किया हुआ अगर आपने रहेगा तो उससे क्या होगा कि आप अनहेल्दी जंक फूड नहीं खा लोगे, क्योंकि जब भूख लगती है तब हमें कुछ समझ नहीं आता। कभी-कभी हम घर में रखी हुई फ्राइड स्नैक्स या तो घर में रखी हुई कोई जूस है या तो ऐसी चीज़ें जो आपके बॉडी के लिए हेल्दी नहीं है वो आप खा लेते हो, because आपको ज़्यादा भूख लगी है, आपके पास बनाने का टाइम नहीं है, आपका बॉडी वो भूख सह नहीं सकता।
तो उससे बेटर है कि आप एक दिन पहले ही डिसाइड कर लीजिए कि कल मैं क्या खाऊंगी या क्या खाऊंगा और उसकी प्रिपरेशन पहले से कर लीजिए, ताकि क्या होगा कि आपको पता रहेगा कि अभी मुझे भूख लगी, अभी मुझे ये खाना है, आपका वो मील प्रिपेयर्ड रहेगा, तो आप अच्छे से वो चीज़ खा सकते हो, हेल्दी रहेगी और आप अनहेल्दी जंक से बच जाओगे। तो अब आते हैं हमारी फोर्थ टिप के ऊपर। ये है इंटरमिटेंट फास्टिंग वाली टिप। बहुत सारे लोगों को पता होगा कि इंटरमिटेंट फास्टिंग क्या है, बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगा कि ये चीज़ क्या है। आप गूगल के अंदर सर्च भी कर सकते हो, लेकिन आपको मैं एक ब्रीफ आइडिया देती हूँ कि व्हाट इज़ इंटरमिटेंट फास्टिंग। तो ये फास्टिंग होता है कि आप 24 घंटे में से कुछ घंटे के लिए आप फास्ट रखते हो, कुछ घंटे के लिए आप कुछ खाते नहीं हो, सिर्फ आप लिक्विड डाइट लेते हो, जैसे कि टी हो गया, कॉफ़ी हो गया, कोई जूस हो गया। बाकी के घंटे के अंदर आप खाना खाते हो, जैसे कि 8 आवर्स आप खाना खाते हो, बाकी के 16 आवर्स आप फास्टिंग रखते हो। तब आप कुछ भी बॉडी को फूड नहीं देते, सिर्फ और सिर्फ लिक्विड या तो पानी, वही होता है। सो इसको कहते हैं इंटरमिटेंट फास्टिंग। तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव मेथड है फॉर Weight Loss, क्योंकि इससे आपके बॉडी में इंसुलिन स्पाइक्स नहीं होंगे। आप जब भी कुछ खाना खाते हो तब आपके बॉडी के अंदर इंसुलिन स्पाइक्स होते हैं। तो इसके अंदर मैं डिटेल में पूरा वीडियो बनाऊंगी कि व्हाट इज़ इंटरमिटेंट फास्टिंग, आपको कैसे करनी चाहिए, अगर आपको Weight Loss करना है तो आप कितने घंटे की फास्टिंग रख सकते हो, ये सारी डिटेल्स मैं आपको शेयर करूंगी नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन अभी के लिए मैं ये एक टिप दे रही हूँ कि अभी इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं, इससे आप बहुत सारे डिसीज़ को भी ओवरकम कर सकते हैं, बहुत सारे डिसीज़ आप घर बैठे क्योर कर सकते हैं, क्योंकि फास्टिंग आपके बॉडी के अंदर बहुत ही ज़्यादा एडवांटेजेस देता है, बहुत, बहुत ही ज़्यादा आपके बॉडी को हेल्दी रखता है फास्टिंग। सो ये एक फोर्थ टिप है कि आप इंटरमिटेंट फास्टिंग ट्राई कर सकते हो अगर आपको वेट मैनेज करना है या तो Weight Loss करना है। अब आती है हमारी लास्ट टिप जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। जैसे कि पहली टिप थी वैसे ही लास्ट टिप है, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आपके बॉडी को ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिव रखिए, एक्सरसाइज कीजिए, वॉक कीजिए, रनिंग कीजिए, साइकिलिंग कीजिए, कोई स्पोर्ट्स खेलिए। अभी लॉकडाउन चल रहा है तो आप घर में बैठे-बैठे भी कुछ ना कुछ कर सकते हो, बाहर नहीं जा सकते तो एटलीस्ट आप घर पे बैठ के योगा कर सकते हो, आप अपने बच्चों के साथ खेल सकते हो। कुछ कुछ ऐसी एक्टिविटी होनी चाहिए जिससे आपका बॉडी पूरा मूव होता रहे। कभी-कभी आप डांस कर सकते हो, जिसको डांस पसंद है वो डांस कर सकता है। मैंने इसके ऊपर पूरा एक वीडियो बनाया है कि आप कौन सी Physical Activity कर सकते हो फॉर Weight Loss, उसकी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, वो जाके आप चेक कीजिए। लेकिन अपने बॉडी को एक्टिव रखना बहुत ही ज़रूरी है, इससे आपका बॉडी का जो ब्लड फ्लो है वो बहुत अच्छे से रहेगा, आपके बॉडी के अंदर ऑक्सीजन अच्छे से मिलता रहेगा, जो कि अभी के लिए कोविड के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ऑक्सीजन लेवल्स लोगों के बहुत ज़्यादा गिर रहे हैं।
लोगों को ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है। मास्क की वजह से भी बहुत सारे लोगों को ऑक्सीजन की प्रॉब्लम हो जाती है, ब्रीदिंग की प्रॉब्लम हो जाती है। तो खुली हवा में थोड़ी देर टेरेस के ऊपर आके आप योगा कर लीजिए, अपने बॉडी को एक्टिव और हेल्दी रखिए, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और ये मेरी लास्ट टिप थी। आपको कोई भी क्वेश्चन हो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स का आंसर करने की ट्राई करूँगी। अगर आपको पर्सनलाइज्ड diet plan चाहिए तो आप मेरी mail ID पे अपना मेल ड्रॉप कर सकते हैं, जिसके अंदर आप अपनी सारी डिटेल्स मेंशन कीजिए, मैं आपको कांटेक्ट करूँगी अगर आपको पर्सनलाइज्ड diet plan चाहिए तो। So guys, stay healthy, stay safe, बाहर मत निकलिए, अभी बहुत ही ज़्यादा ख़राब टाइम चल रहा है, घर पे बैठिए और अपनी हेल्थ का ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान रखिए। Stay strong, stay healthy.